आज की वीडियो में हम जानेंगे कि प्यूर स्किन की रेंज को यूज कैसे करते हैं सबसे पहले आप लेंगे जेल फेस वॉष एक मतर के दाने के साइज के बराबर आप हाथ में लेंगे फेस को गीला करेंगे और एक नॉर्मल फेस वॉष की तरह आपने इसको यूज करना है पूरे face पे gently face wash यूज़ करना है और उसके बाद face wash यूज़ करने के बाद इसे आप पानी से अच्छी तरह धोलेंगे second step में है हमारा toner pure skin toner जिसके साथ आट बूंद आप एक cotton pad पे लेंगे dab dab करके पूरे face पे apply करेंगे इसके बाद use करेंगे हम mattifying oil free lotion इसे थोड़ी सी quantity में लेंगे पूरे face में dotted form में लगाएंगे और just thread कर देंगे हलका सा massage करना है और छोड़ देना और ये हो गया आपका daily routine ये तो था हमारा daily routine और weekly routine में यूज़ करते हैं scrub और mask scrub यूज़ करने के लिए हमें थोड़ी से amount में scrub लेना है पूरे face पे dotted form में लगाना है थोड़ा पानी apply करना है और gently scrub करना है बहुत हलके हाथों से आपने इसे rub करना है पूरे face पे और इसे wash कर देना है scrub आप हफते में एक बार भी कर सकते हैं फेस पे थोड़ी थोड़ी मात्रा में से लेकर अपलाई करना है आई एरिया को अवाइड करेंगे आई पे नहीं लगाना आई और लिपेरिया पे बाकी आपी से पूरे फेस पे पतली सी लेयर लगा देंगे प्यूर स्किन की पूरी रेंज में क्या-क्या इंगीडियन्स टेले हैं क्या बेनेफिट हैं यह मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था तो उसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी डाल दूँगे आप वहां से उसे देख सकते हैं आप अप्लाई करेंगे और फिर इसे छोड़ देंगे पांच मिनट के लिए आप 10 मिनट तक भी इसे छोड़ सकते हैं और गुने पानी से वाइप करना है और आप चाहें तो उस गुनगने पानी से चहरे को अच्छी तरह धो भी सकते हैं बस और आपके पास तैयार होगी बहुत ही खूबसूरत और निखरी हुई तो अच्छा प्यूर स्किन की ही रेंज में हमारे पास है SOS जल यह जल आपने तब लगाना है जब आपके फेस पे पिंपल्स हो या पिंपल के निशान हो अगर पिंपल आने वाला तो आप जस्ट उसे उसके उपर रब करेंगे फेस वोश करने के बाद और अगर पिंपल का निशान है तो भी आप फेस वोश के बाद इससे यूज करेंगे इसकी खासियत यह है कि बारा घंटे में आपकी ये पिंपल के साइज को छोटा कर देता है और अगर आप इसे रेगुलर यूज करते हैं तो पिंपल के निशान को पर्मनेंटली खतम कर देता है बस आपको ध्यान ये रखना है कि आपने इसे फेस वोश और टोनर यूज करने के बाद अपलाई करना है सुबह और रात को सोते वक्त तो जरूर करना है अगर आपके फेस पे पिंपल्स हैं तो